Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, ये एक रिमाइंडर वीडियो है। NEET 24 के application form फिल करने की लास्ट डेट 9th of March 24 शाम पाँच बजे तक है। अगर किसी कैंडिडेट ने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है तो वो तुरंत इस फॉर्म को फिल कर दें, क्योंकि ऐसा होता है प्रीवियस ईयर में मैंने ऐसा देखा है कि ये एक महीने का समय होने से स्टूडेंट ये सोचता है कि अभी बहुत समय है, अभी फॉर्म फिल कर देंगे, काफी समय है, लेकिन ये समय कब निकल जाता है पता ही नहीं लगता है। तो ये नाइन्थ ऑफ मार्च 24 को application form फिल करने की लास्ट डेट है शाम पांच बजे तक, और इसका आप पेमेंट कर सकते हैं रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक। तो अगर किसी कैंडिडेट ने अभी तक ये फॉर्म फिल नहीं किया है तो तुरंत इसको फॉर्म फिल कर दें, क्योंकि लास्ट में सर्वर इश्यू, वेबसाइट एरर वगैरह हो सकते हैं, तो इसको आप तुरंत फिल कर दें। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम फॉर्म तो फिल कर देते हैं लेकिन पेमेंट नहीं कर पाते हैं, सोचते हैं कि अभी हमारे पास पेमेंट अवेलेबल नहीं है या फिर किसी कारणवश पेमेंट हुआ नहीं है उस समय जब हमने फॉर्म फिल किया था, पेमेंट बाद में कर देंगे, और हमारे दिमाग में यही बन जाता है कि हमने तो पेमेंट कर दिया है, हमने तो फॉर्म फिल कर दिया है, पेमेंट का दिमाग में आता ही नहीं है कि हमने पेमेंट किया है या नहीं किया है। तो आप एक बार इसको चेक जरूर कर लें। चेक करने के लिए आप इसकी वेबसाइट पर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद में आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस आपको मिलेगा। अगर आपका पेमेंट नहीं हुआ है तो यहाँ पे नाउ का ऑप्शन मिलेगा आपको। यहाँ पर अगर आपका पेमेंट हो चुका है तो आपको यहाँ application form डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि registration कंप्लीट लिखा हुआ मिलेगा, यहाँ टिक का निशान मिलेगा, application form पर भी टिक का निशान मिलेगा और फी पेमेंट पर भी कंप्लीट होके यहाँ पर टिक का निशान मिलेगा आपको। जो नीचे यहाँ डाउनलोड application form का ऑप्शन मिलेगा, इसका मतलब आपका नीट का फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। कभी-कभी ऐसा होता है कि पेमेंट इश्यू हो रहा होता है, आपका पेमेंट कट जाता है लेकिन पेमेंट एनटीए के पास नहीं पहुंचता है, तो ये फॉर्म इनकम्प्लीट ही होता है। वो पेमेंट आपके कुछ दिनों बाद आपके अकाउंट में रिफंड हो जाता है। आप दोबारा पेमेंट नहीं कर पाते हैं, आप सोचते हैं कि मैंने तो पेमेंट कर दिया है, लेकिन वो पेमेंट अगर सक्सेसफुल नहीं होता है तो आपको यहाँ फी पेमेंट में कंप्लीट का ऑप्शन नहीं मिलेगा और आप application form डाउनलोड भी नहीं कर पाएंगे। इसका मतलब आपका पेमेंट हुआ ही नहीं है। तो आप एक बार ये इंश्योर जरूर कर लें। ये मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही है कि अगर एक बार नीट का फॉर्म छूट गया तो उसके बाद कोई ऑप्शन नहीं है mbbs bds में admission लेने का इस साल के लिए, क्योंकि आजकल तो बहुत सारे कोर्सेज भी नीट के एग्जाम से ही उसमें admission होता है। तो आपको ये फॉर्म अवश्य ही फिल करना है। अगर अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है तो इसको आज ही कंप्लीट कर लें और पेमेंट करके आप अपने application form को डाउनलोड कर लें, ताकि आपको कंफर्म हो जाए कि हमारा application form कंप्लीट हो चुका है। पहले ऐसा होता था कि आ, काफ़ी सारे नीट के अलावा भी एग्ज़ाम होते थे admission के लिए, जैसे एम्स का एग्ज़ाम होता था, जिपमर का एग्ज़ाम होता था, बाकी सारे medical के एग्ज़ाम होते थे। आ, तो ये सारे एग्ज़ाम अभी नीट से ही हो रहे हैं, सारे admission नीट से ही हो रहे हैं। तो अभी कोई चांस नहीं है। पहले चांस होने से स्टूडेंट का नीट का फॉर्म छूट जाने से मैंने कभी ऐसा देखा है कि किसी स्टूडेंट का नीट का फॉर्म छूट गया था तो उसने एम्स का फॉर्म फिल कर रखा था, एम्स में उसका सिलेक्शन हो गया था, तो वो समय निकल गया है। अभी अभी सारा सब कुछ नीट से ही होना है, तो आपको ये फॉर्म अवश्य ही फिल कर देना चाहिए। अभी आपने अगर कंप्लीट कर दिया है, नीट का फॉर्म कंप्लीट कर दिया है, आपने फॉर्म भी चेक कर लिया है, उसमें आपकी कोई मिस्टेक हो गई है तो इसमें टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अभी एनटीए द्वारा ये नोटिफिकेशन दे दिया गया है कि करेक्शन विंडो ओपन होगी registration विंडो कंप्लीट होने के बाद, यानी registration विंडो क्लोज हो जाएगी, उसके बाद करेक्शन विंडो ओपन होगी। यानी कि नाइन्थ ऑफ़ मार्च 24 को registration कंप्लीट हो रहे हैं, उसके बाद में दो या तीन दिन के अंदर अंदर ये करेक्शन विंडो स्टार्ट हो जाती है। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ये करेक्शन विंडो सिर्फ़ दो या तीन दिन के लिए ही ओपन रहती है। अगर कोई मिस्टेक हो गई है तो हम आपको बता देंगे कि करेक्शन विंडो ओपन हो गया, उस समय आप इसको करेक्ट कर सकते हैं जो आपकी मिस्टेक हुई है। अगर मिस्टेक भी नहीं हुई है तो आप एक बार फॉर्म को दोबारा से चेक कर सकते हैं करेक्शन विंडो के दौरान, ताकि आपको पता लग जाएगा कि हमें जो हमने फिल किया है वो बिल्कुल एक्यूरेट फिल किया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। तो ये एक रिमाइंडर वीडियो था। मेरा कहने का मतलब ये है, फिर से मैं आपको रिमाइंड करवा देता हूँ कि अगर आपने नीट का फॉर्म अभी तक फिल नहीं किया है तो आप तुरंत आज ही फिल कर दें इसको, क्योंकि नाइन्थ ऑफ़ मार्च 24 बिल्कुल नजदीक आ गया है और तब तक हो सकता है कोई सर्वर इश्यू हो या फिर वेबसाइट में कोई प्रॉब्लम हो तो आपको दिक्कत आ जाए ये फॉर्म अप्लाई करने में। तो आज ही इसको आप अप्लाई कर दें। अगर पेमेंट नहीं किया है तो तुरंत इसका पेमेंट कर दें और application form का प्रिंट आउट ले लें, उसको आप कहीं पीडीएफ फॉर्मेट में संभाल के रख लें, या आपके फ्यूचर में काम आएगा। तो ये जानकारी थी application form के बारे में। बाकी जानकारी के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।